पढ़ेंगे पाठ सात, बुनकर, लोहा बनाने वाले और फ़ैक्ट्री मालिक। अब बुनकर किसको कहते हैं बच्चों? जो बुनाई करते हैं, चाहे वो सूती कपड़ा है, रेशमी कपड़ा है, ऊनी कपड़ा है है ना? और लोहा बनाने वाले जिसको हमारे यहाँ लोहार कहते हैं, जो लोहे के बर्तन बनाते हैं, और जो फैक्ट्री के मालिक हैं, जो सूती कपड़े आदि की फैक्ट्रियाँ चलाते हैं, उसके बारे में इस पाठ में हम पढ़ेंगे, ठीक है? पटोला साड़ी या पटोला बुनाई कहाँ होती थी? देखो, जो पटोला साड़ियाँ होती हैं, बहुत फ़ेमस होती हैं ये। ये सूरत और अहमदाबाद में बनती हैं बच्चों। जामदानी बुनाई के लिए प्रसिद्ध केंद्र बताइए। जामदानी की बुनाई के लिए ढाका और लखनऊ सबसे महत्वपूर्ण केंद्र थे। ढाका और लखनऊ। ढाका जो है बांग्लादेश में और लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी। स्पिनिंग जेनी क्या है देखो, यह एक ऐसी मशीन है जिससे कामगार एक साथ कई तकलियों पर काम कर सकता था। इसका विरोध किया था महिलाओं ने। कक्षा दस में एक प्रश्न आता है कि स्पिनिंग जेनी मशीनों का विरोध क्यों किया महिलाओं ने? क्योंकि इससे उनका रोजगार छिन रहा था बच्चों। देखो, आपने देखा होगा कि सामान्यतः एक कामगार जो होता है, एक आदमी केवल एक तकली में सूत काटता है ना, लेकिन स्पिनिंग जेनी एक ऐसी मशीन थी जिसमें एक केवल एक आदमी बहुत सारी तकलियों को एक साथ घुमा सकता था मशीन में, तो बहुत सारे लोग बेरोजगार हो जा रहे थे इस, ठीक है। ढाका क्यों प्रसिद्ध था? अभी ऊपर भी आया था, देखो ढाका शहर मलमल और जामदानी बुनाई के लिए दूर दूर तक प्रसिद्ध था। ओरांग क्या है? फारसी भाषा में गोदाम को ओरांग कहा जाता है। ओरांग का अर्थ होता है गोदाम, जहाँ पे सामान को रखा जाता है। भारत में पहली सूती कपड़ा मिल कब और कहाँ स्थापित हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में, जिसको तब बम्बई कहा जाता था, ठीक है। और टिस्को क्या है देखो, Tata iron and steel company, यह एक निजी क्षेत्र का उद्योग है जिसको टिस्को कहा जाता है। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दो प्रकार के उद्योग होते हैं, तो ये किसी व्यक्ति ने चलाई है, व्यक्ति विशेष की कंपनी है टिस्को, जहाँ पे स्टील और लोहे का कारखाना चलता है जमशेदपुर में। टिस्को कहाँ है और क्यों प्रसिद्ध है? देखो, निजी क्षेत्र की यह कंपनी जमशेदपुर में है, जिसे जमशेद जी टाटा ने प्रारंभ किया। देखो, जमशेद जी टाटा जो थे टिस्को कंपनी को उन्होंने शुरू किया था। यह लोहा इस्पात कारखाने के कारण प्रसिद्ध है। यूरोप में किस तरह के कपड़ों की भारी मांग थी? यूरोप के लोग बच्चों भारतीय बुनकरों द्वारा बुने हुए सूती कपड़ों की वहाँ पर बहुत मांग थी। सूती कपड़ा भारत में बहुत अच्छा बनता था, इसलिए इसकी बहुत ज़्यादा मांग यूरोप के देशों में थी। जामदानी क्या है देखो, यह एक तरह का बारीक मलमल है। मलमल का बहुत अच्छा काम होता था कहाँ पे? लखनऊ में और ढाका में इसके प्रसिद्ध केंद्र है। अभी आगे भी ये आया था। और ये जो मलमल होती थी स्लेटी या सफ़ेद रंग की होती थी, बहुत बारीक मलमल का बहुत सुंदर काम यहाँ पे होता था ढाका में और लखनऊ में, जिसको जामदानी क्या है, मलमल को ही जामदानी कहा जाता है।
मंडाना क्या है देखो, गले या सिर पर पहनने वाले चटक रंग के छापेदार गुलूबंद को, छापेदार प्रिंटेड जो गुलूबंद जैसा होता था जिसको गले में जैसे आप आजकल स्कार्फ वगैरह बांटते हैं ना, इसी को बंडाना कहा जाता था। अगरिया कौन होते हैं देखो, अगरिया लोहा बनाने वाले लोगों का एक समुदाय था। जैसे हमारे यहाँ दमाई कहते हैं, ढोल दमुआ बजाने वालों को लोहार कहते हैं जो लोहे का काम करता है, तो ऐसे ही अगरिया भी कहा जाता था। ये एक जाति थी जो लोहा बनाने का काम करते थे, गलाने की कला में बहुत निपुण होते थे। इस पाठ का अगला प्रश्न है बच्चों, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत का सूती वस्त्र उद्योग क्यों विकसित हो गया? कक्षा दस में भी ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि क्या कारण था प्रथम विश्व युद्ध के समय सूती वस्त्र उद्योग बहुत अधिक विकसित हो गया था। देखो, यूरोप से आने वाले सस्ते कपड़ों के कारण भारत का सूती वस्त्र उद्योग धीरे धीरे बंदी के कगार पर था। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो उससे पहले क्या होता था कि सारा कपड़ा जो आता था यूरोप से आता था, जो मशीनों से बना होता था, खूब अच्छे कलर होते थे, मजबूत टिकाऊ होता था और सस्ता होता था, जिससे भारत का सूती वस्त्र बिल्कुल बिकना बंद हो गया। छोटे छोटे कुटीर उद्योग हमारे बंद हो गए यूरोप के कपड़ों के सामने, है ना। तो क्या हुआ कि जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो अब यूरोप के जो देश थे या इंग्लैंड के जो देश, इंग्लैंड आदि जो थे, सब किसमें उलझ गए? युद्ध में। अब वो सूती कपड़ा नहीं बनाने लगे, कम बनने लगा, उनका पूरा ध्यान युद्ध में था प्रथम विश्व युद्ध के समय। तो ब्रिटेन से जो सूती वस्त्र भारत में आता था वो बंद हो गया आना, ठीक है। इसके कारण यहाँ के उद्योग धंधे फिर से विकसित होने लगे। यहाँ के जो कामगार थे या फ़ैक्ट्री मालिक थे उनको फिर मौका मिल गया अपने उद्योग को बढ़ाने को, क्योंकि वहाँ के उत्पाद और व्यापारी युद्ध सामग्री निर्माण में ही जुटे हुए थे और सैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भारतीय कारखानों से कपड़े का उत्पादन बढ़ाने की मांग होने लगी। अपने देश में तो मांग थी, क्योंकि भारत की जो मांग थी वो जो अब विदेशों से कपड़ा आता था वो बंद हो गया, तो अपने देश के लिए तो ये लोग उत्पादन कर ही रहे थे, साथ में यूरोप के देशों से भी अब मांग आने लगी कि हम तो युद्ध में लगे हुए हैं, हमारे यहाँ तो ना कपड़े बन पा रहे हैं, तो घोड़े की जीन है, वर्दी है, सैनिक वर्दी है आदि चीज़ें अब भारत से मंगाई जाने लगी यूरोप के देशों में, ब्रिटेन में भी। इसलिए यहाँ का ये उत्पादन, सूती वस्त्र उत्पादन बहुत तेज़ी से बढ़ गया और इस तरह से भारतीय सूती वस्त्र उद्योग में एकाएक क्या आ गया, उछाल आ गया, ठीक है।